दोस्तों अगर आप नए हैं और आपने रहास Mx चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए तदा आपने दोस्तों को शेर करना न भूले आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मुझे बेकिस्तान के बारे में उजबेकिस्तान मध्यईष्यमिष्थी एक छोटा सा देश है, इसे प्राक्रूतिक नज़देश से डुनिया के सबसे विच्चितर देश माना जाता है यहां मध्य इसिया का ऐसा देश है जहां परवत, नदी, जर्ने और मरुसल एकी साथ देखा जाता है जो इससे मध्य इसिया के अन्य देशों से काफी अलग बना देता है यहां का हर इक इमारत उजबेक सामराजिय का आन, बान और शान बया करता है यहां पे अलग-अलग रंगों से बनी इमारते लोगों को बहुत ही आकर्सक करती है और इसी तरह की इमारते देश के अन्य हिस्सों में काफी मात्रा में देखी जाती है यहां इमारते वर्ल्ड हेरिटेज साइट ही नहीं यहां पे आने वाले प्रवासियों के लिए एक नया अनुपह भी है हर साल दुनिया के हर इस्से से लाखो प्रवासी यहां कोमने के लिए आता है सिल्फ उझबिक की इमारत ही नहीं यहां की संस्कृती भी बहुत ही आकर्षणिय मानी जाते है और हजारों सालों से चली आ रही ये संस्कृती, उजबिकिस्तान इत्यास और अस्तित्व का एक बहुती बड़ा स्तर्ण को माना जाता है इत्यास गवा है कि यहां का संकित सदियों से दुनिया के एक बड़े अंस को प्रभावित करता रहा है उज्वीकिस्थान को मद्ययए इसियागा सबसे ज्यादा अबादी वाला देश माना जाता है और यहां की अबादी लगपग तीन करोर से भी ज्यादा है उज्वीकिस्थान के इलाके सारे देश में अलग-अलग है जैसे पस्चिम में नीचली जमीन है और समतल पत्थर है वहीं मध्य में दुमिया के सबसे बड़े रगिस्तानों में से एक है और पूर्व में बड़े बड़े पहाड और अर्धसुस्क जास के मेदान है साल 2016 में उजबिकिस्तान ने 1901 के बार अपना पहला चुनाव आयरित किया था यहां के ज्यादा तर लोग उजबेक प्रजादी के माने जाते हैं जो मंगोल और इडानी लोगों के सब मिश्टन में बने हैं यहां के ज्यादा तर लोग उजबेक भासा में बात करते हैं यहां पर लड़कियों को काफी अधिकार दिये गए उजबेक संस्कूती के अनुसार उजबेक लड़का और लड़की एक दूसरे से हाथ नहीं विला दे यहां पर लड़कियों को सम्मान और आदर जताने के लिए अपने दायने हाथ को दिल के उपर रखना होता है यहां पर सिक्सित की मातरा लगपक सौ प्रतिसत हैं और सिर्फ तीन करोड आबादी होने के बावजुद इस देश में हर साल छे लाख लोग ग्रेजुएट होते हैं यहां का राद्दानी और सबसे बड़ा सहर तस्किंट है जिसको 1970 के दसक में बहुती आधुनिक तरीके से सजाया गया था यहां पे लोग प्रतियाई लगपक भारत के बराबन है उजबेकिस्तान का जादतर पैसा अपास और सोने से आता है उजबेकिस्तान मध्य इसिया का पहला ऐसा देश है जहां पे बुलेट ट्रेन का निर्मान करा गया और यह 2011 के साल में स्पैनिस कंपनी के द्वारा बनाया गया उजबेकिस्तान को 1924 में अज़ादी मिली लेकिन 1925 से सोवियत उन्यन का हिस्सा रहा सोवियत उन्यन का सोच एक नास्तिक सोच होने के वज़े से उजबेक के हजारों साल पुराने संस्कृती पर एक घहरा चोट पहुचाया गया और अन्त में 1991 में यानि की 1991 में सोवियत संग तूटने के बाद उजबेकिस्तान को अज़ादी मिली तो दोस्तो ये थी हमारी जानकारी उजबेकिस्तान से जुड़ी हुई अपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी इसके बारे में आपकी राय वो कमेंट हमें जरूर लिग भीजिए दोस्तो आप अपने सुझा ओ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिग सकते हैं इस वीडियो को लाइक कीजिए तथा आपने दोस्तों को शेर करना मत भूलिए धन्यवाद